हेई गाइस, हम अम्रिका फ्रॉम गाइडली होब कि आप सब लोग बहुत अच्छे होगे और बहुत सारी पढ़ाई कर रहे होगे और आज मैं आप सब लोग के सामने वीडियो लेकर आई हूँ एक बहुती इंपोर्टेंट टॉपिक पे जो कि कि as a sprint मैं, और as a sprint आप फेस कर रहे होगे और वो है कि आपकी पढ़ाई में जितना भी मैंने as a sprint observe किया अए इतने सारे लोगों से मैंने बात करी as a mentor मैंने बहुत सारे a sprint से बात करी है और उनसे बात करने के侏 बात मुझे सबसे दादा चीज पता चली ना कि क्या चीज जो आपकी पढ़ाई में आपको सबसे दादा डिस्टाइट करती है तो वो है शोचल मेडिया ठीक है यूट्यूब और उसके सौट्स मतलब सौट्स तो ऐसे ना कि आप पांच मेड का इंटर्टेनमेंट उसमें सोजा कि मैं ऐसा कोई दावा तो नहीं करूँगी कि मेरे पास इसका कोई इलाज है कि मैं यह प्रॉब्लम्स को सौल कर सकती हूँ आपकी ठीक है लेकिन हमें कुछ इंपोर्टेंट बात आपको बताऊंगी जिससे आप खुद डिसाइट करूँगी कि आपको करना चाहिए नहीं करन चाहिए तो किस मूले पे करना चाहिए तो सबसे पहले जब मैं बात करूँ यह यूट्यूब या शोशल मीडिया प्लेट फॉर्म तो यह जब से हमारा वैब 2.0 आया हूँ ए मतलब वैब 2.0 का मतलब होता है तमम शोशल मीडिया प्रेट फॉर्म जिनमें हम अपनी विशा तो यह अपने अब्जर्ब किया होगा तो यह YouTube हो गया या जितने भी social media platform हो गया इनकी अपनी कोई सामगरी है नहीं है इनकी शुन्य सामगरी है इनका कोई content अपना फुद का नहीं है यह सब जो है ना यह हमारे content से चलते हैं हमने इसमें कुछ डाला हमारे दोरे समें कुछ ड free of cost है एक भी पैसा चार्ज नहीं करना पड़ता आपको वीडियो देखने के लिए कोई चार्ज नहीं देने पड़ते है ठीक है ना तो आपने कभी सोचा है कि यह इसा क्यूं है क्योंकि इसमें वीडियो बनाने का या ब्लॉक बनाने का ब्लॉक लिखने का काफी अच्छा प्लेटफर्म होते है ना या फिर यो यूट्यूब होता है इनकी करेंसी नहीं डॉलर है नहीं रूपीस है इनकी करेंसी है हमारी आईवाल्स हमारे क्लिक्स आईवाल्स सीधी भाता में भाशन में बात करें तो हमारी अटेंशन है इनकी करेंसी जो कि हम इने देते हैं अब तो हमें इन्हें किस मूले पर देते हैं क्या बुकतान पर इन्हें करेंसी दे रहे हैं यह हमें खुद भी नहीं पता अभी तो यदि मैं बात करूँ यह जो विक्रेता होते हैं क्योंकि आप जैसे ही शॉट्स वगरा देखते होगे आपको कुछ-कुछ विग्यापन भी मिलत थिक है तो यदि मैं सीधी भाषा में बोलू तो यदि मैं सीधी भाषा में बोलू तो यदि आप वैब 2.0 पर हो या दुज़ार थेंस में हो और यदि हम बात करें हमारे अटेंशन की तो यह जो है यह तमाम कमोडीटी के लिए यदि मैं शोचल मीडिया प्रेटफर्म को कमोडीटी बोलू यूट्यूब को एक कमोडीटी बोलू तो आप की जो अटेंशन है इनकी सबसे मूलेवान मुद्रा है जो कि आप इन्हें फ्री में दे रहे हो ठीक है तो यदि मैं बात करूँ ऐज़ा विक्रेता और ऐज़ा ग्राहक ठीक है हम समझें कि वो हमें कुछ बेच रहे हैं हम कुछ खरीद रहे हैं तो मैं यह नहीं कहूंगी कि आप इसे रोक सकते हो आप नहीं रोक सकते क्योंकि आप इंसान हो ठीक है ना लिकिन एक इंपोर्टेंट इंसान यह आप अपने आपको समझते हो as an important person आप अपनी attention का मूले जरू डिसाइड कर सकते हो कि आप किस मूले पे किस सेवा के बदले में अपनी attention सामने वाले को दे रहे हो example के लिए यदि आप कोई पढ़ाई का वीडियो देख रहे हो ठीक है यदि आप कुछ अच्छी चीजे देख रहे हो like meditation या फिर कोई अच्छी बुक का audio सुन रहे हो ठीक है यदि आप ये देख और इन वीडियो को आप अपनी attention दे रहे हो ठीक है तो हमें लग रहे है कि हाँ आपने attention दी आपने पैसे दी आपने currency दी उसके बदले में अपने कुछ अच्छा उनसे लिया कुछ अच्छी सेवा उनसे अपने ग्रहन की लिकिन यदि आप नॉर्मली कोई shots देख रहे हो जो आपकी attention है वो इनकी लिए commodity की लिए तो पैसा ही हुआ ना इनकी currency हुई जिसको आप बिल्कुल भी मुफ्त दे रहे हो तो यदि आप ऐसे किसी वीडियो को दे रहे हो तो आप क्या रहे हो एक तो आपने सबसे पहले उनका अपनी attention को underprice किया या फिर आपने बिल्कुल मुफ्त में उन्हें दे दी या फिर ये बोलो कि आपने मुफ्त में क्या दी आपने अपना घाटा ही किया है क्योंकि ये वीडियो आपकी help नहीं करेंगे आप एज़ा स्प्रेंट हो आप एक दिन SBI PO, IBPS PO, RRBPO या जो भी officer बनना चाहते हो जिस भी जगे पे जाना चाहते हो ठीके ना तो ये आपकी क्या मदद करेंगे ये आपकी कोई मदद कर रहे है क्या कोई मदद नहीं कर रहा है शॉट्स आपकी ये आपके दिमाग को और खराब कर रहे है ठीक है पांच के पचास्त मिनेट हो रहे आपको पता नहीं चल रहा है एक घंटे के दो घंटे और पता नहीं चल रहा, तो बस मैं यह कहना चाहती हूँ, कि आपकी जो अटेंटेंटेंस है, जो आपकी आइबॉल्स है, यह इनके लिए पैसा है, यह इनकी करेंसी है, तो प्लीज अपनी अटेंशन का प्राइस डिसाइड करें, कि आप किस सेवा के बदले में, किस सीज के बद लगता है, कि वो एक दो दो घंटेंटें शोशल मीडा को देता होगा, क्या उसमें वो रील्स देखता होगा, नहीं देखता होगा, क्योंकि उसके पास इतना टाइम ही नहीं है, और यदि होगा भी ना, तो वो कुछ प्रोड़क्टिव काम करेगा, एसी फाल्तु की चीज कि आप बेज़े की चीज नहीं करोगे, बेज़े की चीजों को अटेंशन नहीं दोगे, आपके अटेंशन बहुत मैटर करती है, ठीक है, तो आई होप को आपको मेरी बात समझ में आयोगी, और आंगे से आप कोई भी रील्स है, कोई भी वीडियो देखने से पहले हजार और सोचोगी कि आप क्या कर रहे हो, और अपनी अटेंशन किसे दे रहे हो, ठीक है, और साथ में आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि आँगे आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हो, आप प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स पर बताना, और थैंक यू सो मच, और थैंक